नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करूंगा सभी लोग अच्छे होंगे। तो इस वीडियो में बात करेंगे हम लोग यहाँ पे Pro Kabaddi के मैच नंबर 62 के बारे में, जो कि होगा आज के दिन का पहला मुकाबला। ये मुकाबला friends Dabang Delhi KC versus Patna Pirates के बीच में खेला जाएगा। तो इसके हम लोग बात करने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले आप सभी लोगों को बता दूं कि हमारे वीडियो में टॉप टेन गिवे विनर रहते हैं, यानी कि जो दस बंदे सबसे पहले वीडियो को लाइक और कमेंट करते हैं उनको हमारी तरफ से गिवे प्राइज दिया जाता। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग पहली बार चैनल तक आए हो, आपको क्या करना, चैनल को सब्सक्राइब करके आपको बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना। इससे क्या होगा, जैसे हम लोग यहाँ पे वीडियो डालेंगे तो वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचेगा और आप लोग यहाँ पे जल्दी से आके गिवे में पार्टिसिपेट करके यहाँ पे विनर बन पाओगे, ठीक है। इसके लिए हम लोग यहाँ पे बात करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे पॉइंट्स टेबल के एक एक प्लेयर के पोजीशन को देखेंगे और उसका यहाँ पे डीप स्टैट्स को देखेंगे, किस तरीके से उसका यहाँ पे परफॉर्मेंस चल रहा है ओवरऑल भी, और फ्रेंड्स जो अभी रिसेंट चल रहा है उसको भी हम लोग यहाँ पे एक बार कंपेयर करेंगे। फिर फ्रेंड्स जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा इस वीडियो का कि प्लेयर बैटल आपको किस तरीके से इस वाले मुकाबले में यहाँ पे देखने को मिलेगा, यानी कि कौन से रेडर को कौन सा डिफेंडर यहाँ पे रोकेगा और कौन सा डिफेंडर फ्रेंड्स यहाँ पे किस रेडर के आगे फेल होगा। इन सब चीजों के बारे में हम लोग यहाँ पे इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो फ्रेंड्स काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और छोटा सा रहेगा, तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को लास्ट जरूर से वॉच करना। वीडियो फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आएगा तो लास्ट में जाकर एक लाइक आप लोग वीडियो को जरूर से कर देना। सबसे पहले फ्रेंड्स आप लोगों को यहाँ पे मैं पॉइंट्स टेबल के बारे में बता दूं तो दोनों टीमें आपको पता है जिस प्रकार से यहाँ पे परफॉर्मेंस चल रहा, तो दोनों के दोनों टीमें फ्रेंड्स यहाँ पे टेबल टॉपर है, ठीक है। पटना पायरेट्स की बात करूंगा तो पॉइंट्स टेबल फ्रेंड्स नंबर टू पर ये टीम चल रही है। अभी तक टोटल दस मुकाबले फ्रेंड्स पटना ने खेले, दस में से सात मुकाबले यहाँ पे पटना ने विन किया, दो मुकाबले ओनली पटना ने हारे और एक मुकाबला इनका यहाँ पे टाई रहा, ठीक है। वही मैं Dabang दिल्ली केसी की बात करूंगा तो फ्रेंड्स इन्होंने भी अभी तक टोटल दस मुकाबले खेले, दस में से छह मुकाबले इन्होंने विन किए, दो मुकाबले हारे हैं और दो मुकाबले इनके टाई रहे हैं, ठीक है। तो परफॉर्मेंस देखोगे लगभग दोनों टीमों का बहुत ही शानदार यहाँ पे चल रहा। पटना पायरेट्स नंबर टू पे चल रही है और यहाँ पे दबंग दिल्ली की जो टीम है फ्रेंड्स नंबर थ्री पे पॉइंट टेबल पर चल रही है। इसके लिए यहाँ पे बता दो फ्रेंड्स, अगर यहाँ पे नवीन कुमार की जो न्यूज है क्या आ रही है, ठीक है। लास्ट के मैच में आपको बताया जैसे नवीन कुमार खेलते हुए इंजर्ड हो गए थे, अगर नवीन कुमार नहीं खेलेंगे तब यहाँ पे पटना के जीतने का चांस बहुत ज्यादा हाई रहेंगे। लेकिन अगर नवीन नवीन कुमार खेलते तो फ्रेंड्स वो आपको पता है कि अकेले ही काफी है यहाँ पे पटना को हराने के लिए, पटना का डिफेंस को धराशायी करने के लिए। तो नवीन के ऊपर दबंग दिल्ली की टीम बहुत ज्यादा डिपेंड करती है, तो अगर नवीन खेलेगा फ्रेंड्स तो यहाँ पे जो है दबंग दिल्ली के जो जीतने के चांस है वो काफी ज्यादा हाई होने वाले हैं, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे एक एक प्लेयर का स्टैट्स और यहाँ पे पोजीशन देखेंगे, लेकिन उससे पहले आप सभी लोगों के कमाल की एप्लीकेशन के बारे में यहाँ पे बताना चाहूंगा। खासकर Kabaddi के लिए बहुत ही स्पेशल एप्लीकेशन है। एप्लीकेशन का नाम है फ्रेंड्स इलेवन चैलेंजर एप्लीकेशन। Kabaddi के लिए क्यों स्पेशल है? क्योंकि यहाँ पे आपको Kabaddi में दो मिनट का एक्स्ट्रा टाइम मिलता है, यानी कि जब ड्रीम वन या फिर अदर एप्लीकेशन के ऊपर डेडलाइन समाप्त हो जाएगी तब भी आपके पास यहाँ पे दो मिनट का एक्स्ट्रा टाइम रहेगा, जिसका फायदा क्या होगा कि कोई लास्ट का चेंजेस है ना जिसे आप लोग अदर ऐप पे नहीं कर पाए हो तो उसे आप लोग यहाँ पे आके ईजिली कर सकते हो। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे Kabaddi में आपको ना कोई भी क्रेडिट का इशू नहीं आएगा। जैसे कि आप लोग देखते हो ड्रीम वन के ऊपर नाइन्टी परसेंट से ऊपर ऐसे मुकाबले होते हैं जहां पे आपको हाईली क्रेडिट का इशू फेस करना पड़ता है Kabaddi में, लेकिन यहां पे आपको कोई भी क्रेडिट का इशू नहीं आएगा, जिसकी वजह से क्या होगा आपकी टीम अच्छी बनेगी और आप लोग यहाँ पे मैक्सिमम मुकाबले विन करोगे। ड्रीम वन के ऊपर फ्रेंड्स आपको पता है क्रेडिट की वजह से आप लोग टीम नहीं बना पाते हो, इंपॉर्टेंट प्लेयर आपको ड्रॉप करने पड़ते हैं, जिसकी वजह से आप लोग मैक्सिमम मुकाबले हार जाते होंगे Kabaddi में, लेकिन एक बार आप लोग इलेवन चैलेंजर के ऊपर ट्राई करना, डेफिनेटली देखना आप लोग यहाँ पे बहुत अच्छा विन करोगे, ठीक है। एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा आपको वीडियो के नीचे फर्स्ट कमेंट में पिन किया, वहां से जाकर डाउनलोड करोगे तो हंड्रेड रुपीज़ का welcome bonus भी आपको मिल जाएगा और फर्स्ट डिपॉजिट भी आपको मिलेगा पूरे हंड्रेड परसेंट का कैश बोनस। और बोनस भी यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से यूज होता है, स्मॉल लीग में भी आठ से दस परसेंट तक यूज और ग्रैंड लीग में यहाँ पे फ्रेंड्स हंड्रेड परसेंट तक की बोनस लीग आ जाती है, ठीक है। ऐसा नहीं कहूँगा हमेशा आती है, लेकिन कभी कभार आपको हंड्रेड परसेंट बोनस लीग यहाँ पे मिल जाएगी और ग्रैंड लीग के ऊपर आपको अच्छा खासा डिस्काउंट भी देखने को मिल जाएगा। स्मॉल लीग की बात करूँगा तो सबसे less entry fees all over market में आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। आप लोग किसी भी ऐप से कंपेयर करोगे तो फ्रेंड्स आप लोगों को यहाँ पे जो एंट्री फीस है as compare to other app बहुत कम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है। तो एक बार जरूर से आप लोग यहाँ पे स्मॉल लीग खेलना। ग्रैंड लीग तो आप लोग ड्रीम के ऊपर ही टारगेट करना क्योंकि वहाँ पे प्राइस ज़्यादा है, तो मैं आपको नहीं कहूँगा कि आप लोग ग्रैंड लीग यहाँ पे आपको लगातार खेले, लेकिन आप लोग यहाँ पे ग्रैंड लीग जो है इनको भी आप लोग टारगेट कर सकते हो, ईजिली आप लोग यहाँ पे विन कर सकते हो ग्रैंड लीग को भी। और स्मॉल लीग तो फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पे करोगे ही करोगे क्योंकि क्रेडिट का भी इशू नहीं है, दो मिनट एक्स्ट्रा टाइम में मिल रहा और यहाँ पे आपको लेस कॉम्पिटिशन भी मिलेगा, ठीक है, क्योंकि नई एप्लीकेशन है। तो एक बार आप लोग Kabaddi यहाँ पे खेल के देखना, देखना कि आपका जो प्रॉफिट है बहुत ज़्यादा यहाँ पे होने वाला है, ठीक है। तो जल्दी से जाना, एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के नीचे फर्स्ट कमेंट में दिया हुआ, तो वहां से जाके आप लोग अभी डाउनलोड कर लेना। अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे दोनों टीमों के स्टार्टिंग सेवन के। जैसे मैंने आपको कहा कि नवीन थोड़ा सा इंजर्ड है, अगर नवीन फ्रेंड्स यहाँ पे खेलते हैं तो तब तो आप लोग समझ ला कि यहाँ पे दिल्ली के जीतने के चांस बहुत ज़्यादा हाई हो जाएंगे, लेकिन नवीन नहीं खेलेगा तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है कि ओवरऑल मुझे लगता है कि पटना इस मैच को बहुत शानदार तरीके से विन करेगी, ठीक है। लास्ट का मैच नवीन ने खेला था, पांच रेड पॉइंट कर चुका था नवीन, लेकिन उसके बाद ये इंजर्ड थोड़ा सा हो गया था। इससे पहले भी इंजर्ड हुआ था आपको पता है, उससे पहले देखोगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे लगातार बंदा सुपर टेन लगा रहा था और बहुत कैरियर का जो सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस है ना वो यहाँ पे दे रहा था। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है कि कभी कभी ना जैसे आपको पता फैंटेसी में किस्मत साथ नहीं देती, वैसी वैसी स्पोर्ट्स में भी होता। तो नवीन दो बार लगातार यहाँ पे इंजर्ड हो गए, जिसकी वजह से यहाँ पे ये खेल नहीं पा रहे हैं। तो नवीन की मैं बात करूंगा फ्रेंड्स, ये लेफ्ट राइट रेडर है, यानी कि दोनों साइड से रेड करता है नवीन, ठीक है। तो इसके पास बहुत ही कमाल की स्किल है, दोनों साइड से रेड कर सकता है। मैक्सिमम रेट जो इसकी रहती है सेवेंटी से एट्टी परसेंट वो, वो राइट साइड से करता, बाकी जो कभी ट्वेंटी थर्टी परसेंट रेट बचती है वो फ्रेंड्स ये लेफ्ट साइड से करता है, ठीक है। दोनों साइड से रेड करता, बहुत ही जबरदस्त। अभी तक अगर आप लोग देखो फ्रेंड्स जो पीकेएल में चल रहा टॉप का यहाँ पे रेडर आप लोग नवीन को कह सकते हो, बस यहाँ पे इंजरी की वजह से थोड़ा सा नीचे जा सकता, अदरवाइज देखोगे तो यहाँ पे सबसे टॉप का रेडर नवीन होने वाला, ठीक है। इसके साथ यहाँ पे देंगे फ्रेंड्स यहाँ पे आसू मलिक और विजय की। आसू मलिक की बात करूंगा तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये राइट रेडर है। लास्ट के मुकाबले यहाँ पे तीन रेड पॉइंट थे, उससे पहले छह, उससे पहले छह रेड पॉइंट, एक टैकल पॉइंट। ये के सेवन स्टेज अप का प्लेयर है। आपको मैं एक चीज बता दूं, वहां पे जो टॉप फाइव रेडर थे ना उसमें से एक नाम आसू मलिक का भी था, लेकिन यहाँ पे नहीं खेल पा रहा है इतने अच्छे तरीके से। यहाँ पे देखोगे तो डिफेंस के सामने फेल हो जा रहा है आसू मलिक, ठीक है। तो थोड़ा सा आप लोग ग्रैंड लीग के ऊपर ज्यादा ध्यान देना आसू मलिक को, स्मॉल लीग में इग्नोर भी कर सकते हो। विजय की बात करूंगा, लास्ट का मैच अच्छा गया था, अपना सुपर टेन यहाँ पे लगाया, कैरियर का दूसरा सुपर टेन है यहाँ पे के सेवन देखोगे यहाँ पे जो Pro Kabaddi में। तो फ्रेंड्स ठीक ठाक यहाँ पे रेडर है, नवीन का अच्छा साथ दे रहा है स्टार्टिंग से ही आप लोग देखोगे तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस यहाँ पे विजय का ओवरऑल रहा है, ठीक है। ये एक लेफ्ट रेडर है, तो ध्यान देना यहाँ पे फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर नवीन नहीं खेलेगा तो मैक्सिमम जो रेड करेगा वो यहाँ पे विजय करने वाला है, ठीक है।
अब इस टीम की हम लोग यहाँ पे डिफेंस की बात करेंगे। लास्ट में आपको बताया यहाँ पे टीम ने दोनों के दोनों कॉर्नर अपने चेंज किया था। यहाँ पे संदीप नरवाल की जगह खिला खिलाया था क्रिश्चियन को, जो कि फ्रेंड्स आपको बताया कि राइट कॉर्नर से खेले थे, दो टैकल पॉइंट इन्होंने किए थे। और जोगिंदर नरवाल जैसे मैंने आपको कहा था कि इंजर्ड है, तो इनकी इनकी जगह पर यहाँ पे विकास कुमार डी को खिलाया गया था। विकास कुमार ने भी यहाँ पे फ्रेंड्स लेफ्ट कॉर्नर से खेल के एक टैकल पॉइंट यहाँ पे किया था, ठीक है। तो उसके बाद आप लोगों ने देखा था कि यहाँ पे Sandeep Narwal as a substitute के तौर पर एक बार आए थे और एक टैकल पॉइंट उन्होंने किया था। तो फ्रेंड्स अगर देखते हैं यहाँ पे टीम किसको खिलाती है, मेरे हिसाब से यहाँ पे संदीप नरवाल क्रिश्चियन किसी को भी टीम यहाँ पे खिला सकती है। मैक्सिमम चांसेस मुझे लग रहा है कि यहाँ पे संदीप नरवाल को ही इन्हें वापस लेना चाहिए, क्योंकि इनके पास थोड़ा सा एक्सपीरियंस ज़्यादा है। क्रिश्चियन थोड़ा सा नए से प्लेयर है, एक्सपीरियंस इनके पास भी है, लेकिन यहाँ पे कहूँगा ज़्यादा एक्सपीरियंस की बात तो यहाँ पे संदीप नरवाल के पास ज़्यादा एक्सपीरियंस है, ठीक है। जोगिंदर नरवाल अगर सही हो जाएंगे तो यही आज खेलेंगे लेफ्ट कॉर्नर पे, अदरवाइज यहाँ पे विकास कुमार डी आपको खेलते हुए नजर आएंगे, जिन्होंने कि लास्ट के एक टैकल पॉइंट यहाँ पे किया था, ठीक है। जोगिंदर नरवाल टीम के कैप्टन है, अगर खेलते हैं तो फ्रेंड्स काफी इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए हो जाएंगे, बहुत तगड़ा एंकल लोड वगैरह कर लेते हैं। फिर यहाँ पे बात करेंगे इस टीम के कवर की। पहला नाम आएगा यहाँ पे मंजीत चिल्लर का, जो कि बहुत ही शानदार फॉर्म से फॉर्म से मैच चल रहे फ्रेंड्स। यहाँ पे लेफ्ट कवर से ये खेलेंगे और आप लोगों ने देखा लास्ट के यहाँ पे तीन टैकल पॉइंट थे, इससे पहले भी एक टैक, एक सुपर टैकल था, उससे पहले चार चार टैकल पॉइंट लगातार निकाले थे और उससे पहले लगातार दो दो तीन मैचों में टैकल पॉइंट इस बंदे ने निकाले थे, यानी कि फॉर्म बहुत अच्छा इनका यहाँ पे अभी चल रहा है। तो मंजीत चिल्लर को आप लोग डेफिनेटली यहाँ पे ट्राई कर सकते हो और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी देना चाहो तो दे सकते हो, ठीक है। क्योंकि आपको पता है एक डिफेंस करने पर, एक टैकल करने पर आपको पता बीस पॉइंट मिलता है ड्रीम के ऊपर या फिर किसी भी ऐप के ऊपर, तो डिफेंस भी आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट अब होने वाला है, ठीक है। जीवा कुमार की बात करूंगा, बहुत टाइम बाद एक बंदे का एक टैकल पॉइंट हुआ था लास्ट के मैच में, यहाँ पे राइट कवर से खेलेगा। उससे पहले आपको पता है यहाँ पे जीरो जीरो एक टैकल पॉइंट, यहाँ पे दो टैकल पॉइंट, एक सुपर टैकल। तो फॉर्म थोड़ा सा बेकार सा चल रहा था जीवा का, क्योंकि बहुत ज़्यादा एडवांस और बहुत ज़्यादा एग्रेसिव खेलते हैं, जिस वजह से इनके जो टैकल है मैक्सिमम यहाँ पे अनसक्सेसफुल हो जाते हैं। तो ग्रैंड के ऊपर आप लोग ट्राई करना जीवा को। स्मॉल लीग में आप लोग क्या करना इधर से स्मॉल लीग में फ्रेंड जो यहाँ पे मैं कहूँगा सबसे सही प्लेयर रहेंगे, अगर नवीन खेलेंगे तो नवीन को ले लेना, विजय खेलेंगे तो विजय को तो आपको लेना ही लेना है, ठीक है, क्योंकि अगर नवीन नहीं भी खेलेंगे तो यहाँ पे विजय तब भी इंपॉर्टेंट आप लोग के लिए होने वाला है, ठीक है। फिर संदीप नरवाल खेलेंगे तो इनको आप लोग ले सकते हो, लेकिन इधर से सबसे इंपॉर्टेंट जो हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पे मंजीत चिल्लर, ठीक है। तो इन दोनों पर थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करना। बाकी देखोगे अगर नवीन खेलेगा तब आप लोग इस टीम से चार से पाँच प्लेयर ले सकते हो, क्योंकि तब दबंग दिल्ली के जीतने के चांस ज़्यादा रहेंगे, ठीक है। पटना की हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो इनकी तरफ से आपको प्रशांत कुमार राय मिल जाएंगे, जो कि एक लेफ्ट रेडर है फ्रेंड्स। आपको पता लास्ट के यहाँ पे दो ही रेड पॉइंट थे, इससे पहले छह रेड पॉइंट, उससे पहले सात, उससे पहले आठ, उससे पहले छह रेड पॉइंट, एक टैकल पॉइंट। तो देखोगे प्रशांत कुमार राय का जो परफॉर्मेंस है थोड़ा सा एवरेज चला, यानी कि चार से पांच रेड पॉइंट आप लोग इनसे एक्सपेक्ट कर सकते हो, ठीक है। इस टीम का फ्रेंड जो सबसे मेन रेडर रहने वाला वो यहाँ पे मोनो गोयात रहेगा, लेकिन लास्ट के मैच में पता नहीं क्यों मोनो गोयात को नहीं खिलाया गया था, रीजन मुझे नहीं पता लास्ट के मैच में क्यों नहीं खिलाया गया। इनकी जगह पर यहाँ पे खिलाया गया था गुमान सिंह को, जिन्होंने छह रेड पॉइंट किया था, एक टैकल किया था, ये भी एक राइट रेडर है। और यहाँ पे देखोगे काफी जबरदस्त तरीके से बंदा रेड करा था, तो ये भी थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। देखना ये होगा कि यहाँ पे मोनो गोयात को टीम वापस खिलाती है या फिर यहाँ पे गुरमान सिंह के साथ ही टीम जाती है। मोनो गोयात का फॉर्म देखोगे तो फ्रेंड्स इनका फॉर्म अच्छा खासा चला, इन्होंने आपको बताया कि यहाँ फ्रेंड्स काफी गजब का परफॉर्मेंस किया था स्टार्टिंग में, यहाँ पे चौदह रेड पॉइंट एक बार किए, बारह रेड पॉइंट एक बार किए हैं, ठीक है। तो परफॉर्मेंस यहाँ पे देखोगे तो मोनो गोयात का अच्छा खासा रहा है। और मैं आपको एक चीज बता दूं, ये बंदा डिफेंस में भी पॉइंट लेके आता है, तो थोड़ा सा फोकस आप लोग कर सकते हो, ठीक है।
फिर यहाँ पे सचिन तनवर की बात करूँ, ये भी एक राइट रेडर है, लास्ट के मैच में थोड़ा सा अच्छा परफॉर्मेंस किया था, आठ रेड पॉइंट था, थोड़ा सा डिफेंस में अपना योगदान नहीं देता इतना ज़्यादा, लेकिन देखो कि रेडिंग में आपको स्टार्टिंग में काफी अच्छा परफॉर्मेंस करके दे रहा था, ठीक है। स्टार्टिंग में तो इसने बंदे ने डिफेंस में भी एक मैच में काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया था, जहाँ पे पांच रेड पॉइंट था, तीन टैकल पॉइंट था, दो सुपर टैकल था, उसके बाद एक सुपर टेन भी इसने लगाया और लास्ट के मैच में आप लोगों ने देखा सिर्फ दो रेड पॉइंट से यहाँ पे बच गया था, इससे पहले भी एक बार एक रेड पॉइंट से बचा था अपने सुपर टेन को कंप्लीट करने से, ठीक है। अब डिफेंस की बात करेंगे, सबसे पहला नाम आएगा यहाँ पे सी साजिन। साजिन की बात करूंगा तो फ्रेंड्स लास्ट के मैच में कोई टैकल पॉइंट नहीं था, इससे पहले तीन टैकल पॉइंट थे जिसमें से दो सुपर टैकल थे, उससे पहले कोई टैकल पॉइंट नहीं था, उससे पहले दो टैकल पॉइंट। तो इनका परफॉर्मेंस भी देखोगे साजिन का तो ठीक ठाक यहाँ पे रहा है फ्रेंड्स ओवरऑल। अगर आप लोग यहाँ पे इनका परफॉर्मेंस देखोगे, पटना का जो डिफेंस है ना वो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है as compare to Dabang Delhi, ये चीज मैं आपको बता दूं। दबंग दिल्ली की तरफ से सिर्फ मंजीत चिल्लर ही अच्छी फॉर्म में है और यहाँ से देखोगे तो सारे बंदे आपको अच्छी फॉर्म में दिखेंगे, ठीक है। फिर नाम आएगा यहाँ पे मोहम्मद रेजा का, मोहम्मद रेजा सारदुल की बात करूंगा तो लेफ्ट कॉर्नर से खेलता बहुत ही तगड़ा यहाँ पे एंकल होल्ड, और यहाँ पे देखोगे तो ईरानी प्लेयर जो रहते हैं ना फ्रेंड्स, ये डिफेंस बहुत अच्छा कर लेते हैं, चाहे आप लोग यहाँ पे मोहम्मद रेजा को ले लो, चाहे आप लोग फैजल अटरचली को ले लो, चाहे आप लोग यहाँ पे मोहसिन अबूजर मेगानी हो गई, ठीक है, आप लोग इस्माइल मकसूदलू हो गए, तो ये सारे प्लेयर अगर आप लोग देखो ये जो ईरान के रहते हैं ना फ्रेंड्स, ये डिफेंस बहुत तगड़ा करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इस बार मोहम्मद रेजा ने भी बहुत अच्छा इंप्रेस किया, लास्ट के तीन टैकल पॉइंट, इससे पहले एक, इससे पहले चार टैकल पॉइंट, एक सुपर टैकल, यानी कि अपना हाई फाइव कंप्लीट किया। स्टार्टिंग में भी यहाँ पे एक अपना हाई फाइव बंदे ने कंप्लीट किया था, तो देखोगे बहुत अच्छी फॉर्म से यहाँ पे मोहम्मद रेजा गुजर रहे हैं, तो इनको भी आप लोग कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, ठीक है। फिर राइट कॉर्नर से बात करूंगा, लास्ट के मैंने यहाँ पर सुनील ने पूरा का पूरा गेम अपने फेवर में यहाँ पे कर दिया था। राइट कॉर्नर से बंदा खेला था, नौ टैकल पॉइंट इस बंदे का था, ठीक है। यहाँ पर मैंने रेड पॉइंट लिखा है लेकिन टैकल पॉइंट है, ये चीज ध्यान देना। सोच सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पे दूसरा मतलब डबल हाई फाइव ये बंदा कंप्लीट करने वाला था, नौ टैकल पॉइंट इसके हो चुके थे। इससे पहले इसको एक भी टैकल पॉइंट नहीं मिला था, इससे पहले एक टैकल पॉइंट जीरो एक एक चार चार एक बार, और स्टार्टिंग में यहाँ पे तीन टैकल पॉइंट है, ठीक है। तो लास्ट के में बंदे ने काफी कमाल का कमबैक किया अपनी फॉर्म में, तो मुझे उम्मीद है कि इस वाले मैच में भी आप लोगों के लिए सुमित सुनील काफी इंपॉर्टेंट होने वाला, ठीक है। फिर यहाँ पे नीरज कुमार की बात करूंगा जो कि राइट कवर से खेला, इस बंदे का फॉर्म यार काफी गजब का चल रहा है इस बार। देखो कि लास्ट के मैच में यहाँ पे तीन टैकल पॉइंट, इससे पहले दो, उससे पहले आठ टैकल पॉइंट भी कर चुका है, ठीक है। तो आप लोग समझ सकते हो ये भी काफी इंपॉर्टेंट आप लोग के लिए यहाँ पे होने वाला। ओवरऑल जो पटना का डिफेंस है मुझे काफी ज्यादा यहाँ पे वेल सेटल लग रहा है। थोड़ा सा दबंग दिल्ली के यहाँ पे डिफेंस की और रेडिंग की मैं कहूंगा कि अगर नवीन कुमार नहीं खेलेंगे तो यहाँ पे ढीली ये टीम पड़ सकती है, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे दोनों टीमों का प्लेयर बैटल देख लेते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे नवीन कुमार और यहाँ पे आसू मलिक को लेके चलते हैं, ठीक है। दोनों के दोनों आपको पता है यहाँ पे जो नवीन कुमार है ये भी सेवेंटी से एट्टी परसेंट जो रेड है वो राइट से ही करते हैं, तो दोनों को हम लोग यहाँ पे राइट रेडर के तौर पर लेते हैं। तो सामने वाली टीम का लेफ्ट साइड इनके सामने आएगा, लेफ्ट कॉर्नर पे कौन रहेगा भाई, मोहम्मद रेजा सारदुलू, ठीक है। तो सारदुलू के सामने पॉइंट निकालना बहुत ही ज्यादा टफ रहेगा। फिर लेफ्ट कवर पे कौन रहेगा, साजिन, ठीक है। साजिन यहाँ पे सिंगल थाई होल्ड वगैरह कर सकता है। तो फ्रेंड्स एक चीज बहुत ज्यादा लोग कमेंट करते हैं कि भाई लेफ्ट क्या कहते हैं राइट रेडर के सामने लेफ्ट कॉर्नर और राइट कवर आते हैं, ठीक है। ये चीज बिल्कुल मैं कहूंगा कि होता है, लेकिन आप लोग देखिए कि रेडर किस तरीके से रेड करता है, ठीक है। बहुत सारे लोगों का ये डाउट रहता है। तो देखो अगर राइट रेडर है ना वो इधर से राइट से रेड करेगा तो इसके सामने सबसे पहला काम तो क्या रहेगा, लेफ्ट कॉर्नर आएगा, फिर यहाँ पे लेफ्ट कवर, फिर यहाँ पे राइट कवर आएगा, ठीक है। अगर ये इधर से इधर को रेड करा ना, यानी कि राइट से लेफ्ट को रेड कर रहा, तब फ्रेंड्स यहाँ पे राइट कवर के लिए एडवांटेज रहेगा। लेकिन अगर ये सपोज that left corner को ही टारगेट कर रहा है, जैसे कई बार आप लोगों ने देखा होगा कोई रेडर जाता है वो यहीं पर जाके खड़ा हो जाता है और इन्हीं को टारगेट करने की कोशिश करता, तब मैक्सिमम जो एडवांटेज रहेगा ना वो लेफ्ट कॉर्नर और लेफ्ट कवर को रहता है। तो ये चीज़ रेडर के ऊपर डिपेंड करती है कि वो कहाँ से कहाँ को रेड कर रहा है या फिर वो एक जगह को टारगेट कर रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग कंफ्यूज मत होना, बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं, इसीलिए मैंने सोचा कि ये चीज़ आपको थोड़ा सा यहाँ पे समझा दो, ठीक है। राइट कवर को भी एडवांटेज होता है, ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि नहीं होता, लेकिन वो तब होता है एडवांटेज जब रेडर राइट से लेफ्ट को रेड करेगा, ठीक है। अगर वो राइट रेडर वो सिर्फ एक ही कॉर्नर को टारगेट कर रहा है, यानी कि लेफ्ट कॉर्नर को ही टारगेट कर रहा है, तो तब लेफ्ट कॉर्नर और लेफ्ट कवर को सबसे ज़्यादा एडवांटेज होगा, ये चीज़ ध्यान देना। और वही मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूँ, सबसे ज़्यादा एडवांटेज जो रहता है वो लेफ्ट कॉर्नर को ही रहता है जब कोई राइट रेडर रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा एडवांटेज किसको रहेगा आज के मैच में, यहाँ पे रहेगा फ्रेंड्स मोहम्मद रेजा को, फिर यहाँ पे रहेगा साजिन को, देन यहाँ पे रहेगा राइट कवर पे नीरज कुमार को, ठीक है। नीरज कुमार यहाँ पे डबल थाई होल्ड वगैरह बैक होल्ड वगैरह तगड़ा कर सकते हैं, ये चीज़ ध्यान देना। फिर यहाँ पे फ्रेंड्स इनके पास एक जो देखोगे यहाँ पे लेफ्ट रेडर है विजय, जो कि मेरे हिसाब से अगर नवीन कुमार नहीं खेले तो मैक्सिमम रेड विजय ही करेगा। तो इसके सामने कौन आएगा, टीम का राइट साइड आएगा, तो राइट साइड भी आज इंपॉर्टेंट होने वाला है, यानी कि सुनील फिर से आप लोगों के लिए आज के मैच के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, इन पर फोकस आप लोग करना। फिर राइट कवर से देखोगे तो आप लोग यहाँ पे नीरज कुमार और लेफ्ट कवर से देखोगे तो सी साजन, ठीक है। ये चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ किस तरीके से ये तीनों के तीनों इंपॉर्टेंट आप लोग के लिए रहेंगे, तो इन पर आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करने की कोशिश करना, ठीक है। मोहम्मद रेजा आ सकते हैं चैन लेके और यहाँ पे डैश करके, तभी ये एक लेफ्ट रेडर को आउट कर सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ ध्यान देना, जो लेफ्ट कॉर्नर रहता है वो किस तरीके से राइट लेफ्ट रेडर को आउट कर सकता, या तो वो चैन टैकल करेगा या तो वो फ्रेंड्स डैश कर सकता है, यही दो उसके पास यहाँ पे एडवांटेज बचते हैं, वो यही दो कर सकता है। लेकिन इसमें भी चांसेस क्या है कि इनका पहला हाथ लगे, पहला हाथ तो यार जो सबसे नज़दीक रहेगा उसी का रहेगा, एक कॉमन सी चीज़ है, तो आप लोग आई थिंक समझ चुके होंगे, ठीक है। अब बात करेंगे हम लोग यहाँ पे पटना के रेडिंग की और सामने वाले यानी कि दबंग दिल्ली के डिफेंस की। तो पटना की तरफ से आप लोग देखोगे पहले जो दो रेडर इनके हैं वो दोनों के दोनों राइट रेडर हैं, यहाँ पे मोनू गोयात भी और यहाँ पे सचिन तनवर भी, ठीक है। तो इनके सामने सामने वाली टीम का लेफ्ट साइड आएगा, तो लेफ्ट कॉर्नर पे पहला नाम किसका आएगा, वैसे जोगिंदर नरवाल का आना चाहिए, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये अभी फिट हुए होंगे क्योंकि इनके तगड़े यहाँ पे जो है मतलब इंजरी हुई थी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मेरे हिसाब से विकास कुमार ही खेलेंगे, तो विकास कुमार नए प्लेयर है तो ईजिली यहाँ पे टारगेट सकते मोनू गोयात भी और यहाँ पे सचिन तनवर भी, इन दोनों को, ठीक है। तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे इन दोनों के सामने यहाँ पे विकास कुमार थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म करेंगे, लेकिन फिर भी हो सकता है दो से तीन टैकल पॉइंट आपको इस मैच में निकाल के दे दें, ठीक है। फिर यहाँ पे फ्रेंड्स आपको पता है कि लेफ्ट कवर से इनका साथ जो देंगे यहाँ पे मंजीत चिल्लर, तो मंजीत चिल्लर से थोड़ा सा इनको बचना होगा क्योंकि मंजीत चिल्लर काफी तगड़े यहाँ पे डिफेंडर है, ठीक है। तो इन दोनों से इसको बचना होगा थोड़ा सा, मंजीत चिल्लर को अगर ये लोग यहाँ पे झेल लें यानी कि उनसे बच जाए तो तब यहाँ पे ये दोनों इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। अब बात करें फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग यहाँ पे एकमात्र रेडर जो इस टीम का है लेफ्ट रेडर प्रशांत कुमार राय, यानी कि आप लोग मान के चले पटना की तरफ से जो सेवेंटी से एट्टी परसेंट रेड है ना वो राइट से रहेगी और जो ट्वेंटी से थर्टी परसेंट रेड बची है जो प्रशांत कुमार राय करेगा वो लेफ्ट से होगी, ठीक है। तो इनके सामने कौन आएगा, राइट साइड आएगा, तो राइट साइड पे पहला नाम किसका आएगा, यहाँ पर कृष्ण का आएगा या फिर यहाँ पे संदीप नरवाल का आएगा, ठीक है। तो ये दोनों के दोनों मेरे हिसाब से ठीक ठाक प्लेयर है, तो यहाँ पर थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है प्रशांत कुमार राय को। बाकी जो एडवांटेज रहेगा इस मैच में वो मोनो गोयात और यहाँ पे रहेगा सचिन तनवर का, या फिर गुमान सिंह खेलेगा तो ये भी एक राइट रेडर है, तो इनको ज़्यादा एडवांटेज आज के मैच में रहने वाला है, ठीक है। तो आई होप आप लोग फ्रेंड्स ये सारी की सारी जो चीज़ें मैंने आपको समझाई ये समझ चुके होंगे। एक एक प्लेयर का मैं पोजीशन, स्टैट्स और यहाँ पे प्लेयर बैटल भी आपको समझा चुका हूँ।
अब हम लोग यहाँ पे सीधे ड्रीवन की टीम देखेंगे, लेकिन उससे पहले आप सभी लोगों से कहूँगा कि अगर आप लोगों को हमारी फाइनल टीम के साथ खेलना तो आप लोग टेलीग्राम पे जाकर जरूर से ज्वाइन हो जाना। टेलीग्राम का लिंक भी आपको वीडियो के नीचे फर्स्ट कमेंट में पिन किया मिल जाएगा, या फिर आप लोग टेलीग्राम पे जाकर सर्च भी कर सकते हो at the rate fantasy factor. लगभग फ्रेंड्स आपको यहाँ पे इक्कीस हज़ार पाँच सौ से ज़्यादा मेंबर्स आपको मिल जाएंगे, तो यही वाला चैनल आपको ज्वाइन करना, ठीक है। कल का रिजल्ट भी देखिए, ग्रैंड लीग में भी अच्छा परफॉर्मेंस था, स्मॉल लीग में भी हम लोगों ने ऑलमोस्ट यहाँ पे पूरी तरह से क्लीन स्वीप किया था, ठीक है। प्रूफ आप लोगों के सामने, आप लोग अपने स्क्रीन के ऊपर भी देख सकते हो और टेलीग्राम पे जाके आप लोग चेक भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ पे चलेंगे सीधे टीम की तरफ, क्योंकि मैं सारी चीज़ें आपको समझा चुका हूँ, तो टीम को हम लोग आप डायरेक्टली यहाँ पे देख लेते हैं। फाइनल टीम और छह ग्रैंड लीग की टीम मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर प्रोवाइड करा दूंगा। तो फ्रेंड्स अभी के लिए जो टीम बन गई वो जिस तरीके से बन गई, अगर नवीन कुमार खेलेगा तब हमारी टीम कुछ अलग से होगी, लेकिन मुझे जहां तक लगता है कि नवीन कुमार शायद से इस मैच को नहीं खेलने वाले हैं, तो इसलिए मैंने इस तरीके से यहाँ पे टीम बनाई, ठीक है। पटना का डिफेंस तगड़ा है, तो दोनों के दोनों जो कॉर्नर है उनको मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन यहाँ पे ट्राई कर लिया है। अगर आप लोग चाहो तो सेम टीम के साथ जा सकते हो, कोई चेंजेस होगा तो मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर अपडेट कर दूंगा, ठीक है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक आप लोग जरूर से कर देना, पहली बार चैनल पर आए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना। मैं मिलूंगा फ्रेंड्स आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोगों को इस मैच का बहुत सारा गुड लक।